Hello friends, अगर आप भी रोज़ की वही रोटी सब्जी से परेशान हैं या फिर ऊब चुके हैं खा खा कर, तो आज मैं आपके साथ में गेहूं के आटे से बना ये टेस्टी सा नाश्ता शेयर कर रही हूँ, जो बनाने में आसान है और खाने में बहुत मज़ेदार टेस्टी है। तो चलिए देर किस बात की, बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है एक कप गेहूं का आटा। गेहूं का आटा यहाँ पर बारीक वाली छलनी से छान कर लेना है। ज़्यादा मोटे आटे से इस नाश्ते को आप ना बनाएं। साथ में हमने दो चम्मच यहाँ पर बेसन ऐड किया है। बेसन से नाश्ते में टेक्सचर अच्छा आएगा। अगर आप नहीं डालना चाहते तो पूरा नाश्ता आप आटे से भी बना सकते हैं। और साथ में एक कप पानी डाला है। अभी एक कप पानी ही जाएगा, ज़रूरत होगी तो हम आगे और ऐड कर लेंगे। पानी डालने के बाद इसको हमने यहाँ पर अच्छे से फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है और ये देखिए बैटर हमारा बिना गुठली बना रेडी हो गया है, यानी कि लम्स फ्री है। अब इसमें हमें डालना है आधा नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू का रस ना हो तो आप यहाँ पर आमचूर पाउडर लास्ट में ऐड कर सकते हैं, पर नींबू का रस डालने से टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आएगा, तो कोशिश कीजिए नींबू ही डालें। अब हम यहाँ पर लेंगे सब्जियाँ। सब्जियाँ कोई भी आप अपनी मनपसंद ले सकते हैं, पर ध्यान रहे सब्जियों को थोड़ा आपने यहाँ पर लंबाई में ही काटना है। तो मैंने प्याज, टमाटर, गाजर और शिमला मिर्ची अपने हिसाब से ले ली है और साथ में ली है हरी मिर्ची, पर इनको काटा थोड़ा लंबाई में ही है, जिससे नाश्ते में ये दिखने में भी अच्छी लगेगी और हमारा नाश्ता बनेगा भी यूनिक और टेस्टी। तो सब्जियां डाल के हमने यहाँ पर मिक्स दे दी है। सब्जियों की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। हमें इस नाश्ते को बिना मिर्च मसालों के बनाना है, तो सिर्फ इसमें जाएगी हमारी थोड़ी सी फ्लेवर के लिए कुटी हुई मिर्च। वो भी जब अगर आप मिर्च ज़्यादा खाते हैं तो डाल दें, नहीं खाते तो आप बैलेंस करके मिर्च को डालें। साथ में डाला है हरा धनिया पत्ते। आप इस नाश्ते में पत्ता गोभी, बीन्स या फिर स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं। अब लास्ट में हमने यहाँ पर डाल दिया है सिर्फ एक पिंच खाने वाला मीठा सोडा। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप ये बैटर बनाकर दो घंटे के लिए एक साइड में रख दें और उसके बाद इस नाश्ते को बनाएं। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने लिया है एक पैन। आप इस नाश्ते को कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो बैटर को एक बार अच्छे से मिक्स दे देंगे। उसके बाद एक चमचा बैटर डालकर इसको हम पतला पतला इस तरीके से फैला देंगे। ज़्यादा मोटी लेयर नहीं रखनी है, थोड़ा पतला पतला ही फैलाना है और डालते ही ये अच्छे से नीचे से सूखने लगेगा। बस अब लो फ्लेम पर हम इसे एक या डेढ़ मिनट के लिए ढककर कुक होने देंगे। इससे नाश्ता जल्दी बन जाएगा। आप चाहे तो खोल कर भी बना सकते हैं, यानी कि लीड ना लगाएं। तो देख लीजिए एक या डेढ़ मिनट हो चुकी है और नाश्ता हमारे अच्छे से नीचे से कुक हो गया है। ऊपर से भी बल्कि परत जो है सूख गई है।
हल्का सा तेल डाल देंगे जिससे हम जब हम इसे पलटे तो नीचे वाली परत भी अच्छे से क्रिस्प हो जाए। तो थोड़ा सा इसको स्पैचुला से दबा दबा के अच्छे से हम सेक लेंगे, यानी कि इसको क्रिस्प कर लेंगे। और आप देख ही सकते हैं कितना टेम्पटिंग कलर आया है हमारा इस नाश्ते में। तो अब आपको अलग से रोटी के साथ सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप आटे और सब्जियों से इस नाश्ते को तैयार कीजिए और इसके लुत्फ़ उठाइए। तो चलिए एक पीस मैं आपको यहाँ पर और बनाकर दिखा देती हूँ। हल्का सा पैन में तेल डाला है, एक चमचा बैटर भरकर इसको फैला दिया है। तो ढककर बिल्कुल पिछले वाले नाश्ते की तरह इसको हम दोबारा से ऐसे ही पका लेंगे। ऊपर से हल्का सा तेल डालेंगे और पलट देंगे और नीचे वाली साइड से भी इस नाश्ते को अच्छे से क्रिस्प कर लेंगे। घुमा घुमा के दोनों साइड से हमने इस नाश्ते को सेक लिया है और एक के बाद एक जितना भी हमारा बैटर है इसी तरीके से हम सारा नाश्ता यहाँ पर तैयार कर लेंगे। या फिर आप साथ के साथ इस बैटर से नाश्ता किसी के लिए भी तैयार कर कर दे सकते हैं, जितना जब चाहे ज़रूरत हो। बचे हुए बैटर को आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। बहुत कम मिर्च मसालों के साथ सुबह की जल्दबाजी में ये हेल्दी नाश्ता एकदम फिट बैठता है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए आए हो। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.